हे व्हाट्सअप गाइस कैसे हो आप लोग? हम फिर वापस आ गए आपके सामने एक नई वीडियो के साथ। अगर तो दोस्तों, इस वीडियो में आप आगे देखेंगे Pakistan Media का रिएक्शन आया है Indian army chief की UAE और Saudi Arabia की विज़िट को लेकर। आपको पता होगा Indian army chief Manoj Naravane first time UAE और Saudi Arabia की विज़िट पर जा रहे हैं अपने पद पर रहते हुए, तो ये बहुत बड़ी बात है, उसे लेकर Pakistan Media का रिएक्शन आया है। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के पहले वीडियो को देखते हैं। उससे पहले आपसे मेरी रिक्वेस्ट रहेगी, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, comment बॉक्स में
हैं तो 100 अरब डॉलर की करते हैं। आप इसका अगर कंपैरिजन कर लें, भारत के अंदर जो पेशरफ्त हुई है सऊदी अरब और भारत के ताल्लुकात में, उसका तना, आप इसका कर लें, सामने ले आए उसको दो साल की प्रोग्रेस को, और Pakistan और Saudi अरब के जो ताल्लुकात हैं, क्या वो 2018 या इवन अगर हम थोड़ा सा पीछे चले जाएं 2015, उससे बेहतर है, उससे ख़राब है, या उसमें तनाव आ गया है, तो आपका सारी सूरत हाल सामने आ जाती है। अब ये जो नया फैक्टर है, हम तो सिर्फ अभी तक इकोनॉमी की बात कर रहे थे ना, और हमारा ये ख्याल था कि भारत सऊदी अरब के साथ चूंकि Pakistan का एक 1982 का जो मुआहिदा है और डिफेंस कोऑपरेशन हमारा इतना स्ट्रांग है, जनरल राहिल शरीफ आज भी वहाँ पे जो कोलिशन फोर्सेज हैं उनकी वो कमांड करते हैं, तो हमने शायद या इस तरफ तवज्जो नहीं दी थी या कुछ हमसे ऐसा हो गया पिछले दो साल में कि अब जो भारत और जो Saudi अरब है वो करीब आ रही है। ये हुआ क्या है?
मेरे ख्याल में ये जो आप बात कह रहे हैं कि इसके आ, सारा इल्ज़ाम Pakistan के ऊपर देना कि जी Pakistan की पॉलिसी, Pakistan से ज़्यादा गलतियां हुई, कुछ ऐसे मामलात हैं जिसको बेहतर तरीके से हल कर सकते थे, लेकिन आ, सारा इल्ज़ाम Pakistan को भी नहीं दे सकते क्योंकि खित्ते में जो तब्दीलियां हो रही हैं, मतलब बहुत से ऑब्जर्वर्स का ख्याल है कि ये जो इसराइल और अरब ममालिक के ताल्लुकात भी बेहतर हो रहे हैं, फिर इसराइल और भारत के ताल्लुकात भी आपको पता है एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है, तो ये जो खित्ते में तब्दीलियां हो रही हैं तो ये इनका एक नेचुरल अलायंस बन रहा है। अब क्या Pakistan इसको रोक सकता था? मेरे ख्याल में Pakistan इसको रोक नहीं सकता था। अब सोचना यह है कि Pakistan अपने कार्ड्स किस तरीके से खेलेगा। मतलब मेरी नाज़रीन को यह बताना भी ज़रूरी है कि इसके ऊपर जाहिर है कि Pakistan इसको बहुत क्लोजली देख तो रहा है इस दौरे को, लेकिन सरकारी तौर पर कोई रद्द अमल इसलिए नहीं आएगा क्योंकि पाकिस्तानी हुकाम कहते हैं कि ये दोनों मुल्कों का आपस में दो तरफा मामला है और जब दो सॉवरन कंट्रीज कोई भी इंगेज करती हैं तो ये हमारा काम नहीं है, उस पर हम comment करें। लेकिन प्राइवेटली मुझे ज़राए ने ये ज़रूर बताया कि Pakistan को इस हवाले से काफ़ी तशवीश है। वो इसलिए क्योंकि Pakistan समझता है कि अगर आप सऊदी अरब और UAE आर्मी चीफ को, भारतीय आर्मी चीफ को welcome कर रहे हैं अपने मुल्क में, तो उनको ये भी सोचना चाहिए कि ये वही भारतीय आर्मी है, उसी के ये सरबराह हैं जो कश्मीरियों पर ये मुजालिम ढाल रहे हैं। कम अज़ कम अगर उन्होंने दौरा करना ही था तो कम अज़ कम उनसे ये कहते कि जो उन्होंने वहां पे रिस्ट्रिक्शंस लगा रखी हैं कश्मीर के अंदर उन्हीं को लिफ्ट कर दें। लेकिन आ, मेरे ख्याल में Pakistan को भी ये बात समझनी चाहिए कि रियल पॉलिटिक्स में शायद जो मुल्कों, मुल्क जो है अपने मफादात पहले रखते हैं और जो प्रिंसिपल्स होते हैं उनको पीछे रखते हैं। शहबाज ने जिक्र भी किया कि जब last year Saudi crown prince ने विजिट किया भारत का तो उन्होंने 100 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट का वहां पर ऐलान किया। इसी तरह से भारत अगर देखें तो चौथा जो सऊदी अरब है उनका ट्रेडिंग पार्टनर है। कोई 90 लाख के करीब जो ओवरसीज भारतीय हैं इस वक्त गल्फ कंट्रीज में काम कर रहे हैं और ये बहुत बड़ा नंबर है। तो जो इकोनॉमिक इंटरेस्ट्स हैं और जो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट्स हैं, लगता यूं है कि भारत और जो अरब ममालिक हैं उनके अलाइंड हो रहे हैं। अब क्वेश्चन इसके अंदर यह है कि Pakistan अपने कार्ड्स किस तरीके से खेले कि उसके मफादात को ठेस भी ना पहुंचे और एट द सेम टाइम जो उनके ताल्लुकात हैं दरीना इन अरब ममालिक के साथ वो भी ठीक रहें। ये काफी पेचीदा सूरत हाल है। यहां पर एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद इसके ऊपर एक्सपर्ट ओपिनियन लेंगे। सो स्टे विद अस। जी, ब्रेक के बाद एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हम जिक्र करेंगे और पहले भी इससे जिक्र किया था कि जो भारतीय आर्मी चीफ है वो सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात का दौरा कर रहे हैं और ये किसी भी आर्मी चीफ का इन दोनों मुल्कों का पहला दौरा है। जाहिर है कि इसकी बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंस है अगर आप खित्ते में जो मौजूदा इस वक्त तब्दीलियां आ रही हैं और अगर Pakistan और जो अरब ममालिक के इस वक्त जो मौजूदा ताल्लुकात हैं, इस पर मजीद एक्सपर्ट ओपिनियन लेने के लिए हमारे साथ स्काइप पर मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नईम खालिद लोधी, दिफाई तज्जियाकार हैं, वजीर दिफा भी रहे हैं और सेक्रेटरी दिफा भी रहे हैं। तो जनरल साहब, ये यकीनन एक गैर मामूली विजिट है। आप इससे हैरान हुए कि भारतीय आर्मी चीफ तारीख में पहली दफा सऊदी अरब और UAE का दौरा कर रहे हैं?
जी, ये बहुत बड़ी खबर है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन हैरान होने वाली बात इससे पहले हो चुकी है कि जब ये तमाम तकरीबन मिडल ईस्ट के कंट्रीज इसराइल को तस्लीम कर रहे हैं और वहाँ उनके साथ आना जाना और एयर ट्रैफिक उनके सब कुछ शुरू है, तो फिर ये अंदाजा किया जा सकता था कि जिस कैंप में मिडल ईस्ट धसता जा रहा है और पहले भी था, वो साफ जाहिर है कि उसी में भारत भी है। इनका आपको पता है अमेरिका के साथ कितना गहरा वो है और इसराइल के साथ इनके बड़े ताल्लुकात हैं, तो ये तो एक दिन होना ही था। अलबत्ता बड़ी जल्दी में हुआ है, इतनी जल्दी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे हम, लेकिन चूंकि सऊदी अरब, UAE सब आज़ाद मुल्क हैं, इंडिपेंडेंट ममालिक हैं, जो वो चाहें करें, हम कोई एतराज़ तो नहीं कर सकते, लेकिन हमें अचंबा ज़रूर हुआ है और हमें हैरत भी हुई है और थोड़ी सी खफगी भी है हमारे दिल में कि आप देखें कब से कितने सालों से हमने फौजें फराहम की हैं, हमसे जो हो सका हमने खिदमत उनकी की है। ठीक है, उनकी तरफ से भी बड़ी हमारी मुआवनत हुई है, बड़ी मदद हुई है, लेकिन ये कोई यकतरफा बात नहीं थी। हमने भी बहुत उनके लिए काम किया है। हमारे ही मजदूर थे जिन्होंने वहाँ बड़े बड़े महल बनाए हैं और बहुत सारे काम किए हैं। हमारे एयरफोर्स के पायलट्स ने उनको ट्रेनिंग दी है। नेवी में अभी भी उनकी ट्रेनिंग इधर होती है, आर्मी में होती है। और अभी भी आपको पता है हमारे एक साहब का चीफ वहां पर मौजूद हैं उनको एडवाइस करने के लिए। बहरहाल क्या कहा जा सकता है, तब्दीली हो रही है, हमें तब्दीली के मुताबिक एडजस्ट करना पड़ेगा। और हमारे पास चॉइस कोई नहीं।
जनरल लोधी साहब, आप काइंडली ये बताइएगा कि कामरा ने तो आपसे पूछा कि क्या आपको हैरानगी हुई है, आपने फरमाया कि दोनों ममालिक का अपने ताल्लुकात हैं, खफगी भी है हमारी, क्या पाकिस्तान को इस डेवलपमेंट से परेशान भी होना चाहिए या नहीं?
देखिए, परेशानी तो जब भी आपके जो करीबी दोस्त हैं वहां पर जगह बन जाए आपके दुश्मन के लिए तो परेशानी तो होनी चाहिए। और मेरे ख्याल बिल्कुल अगर कोई ये कहे जी हमें कोई परेशानी नहीं है तो वो कोई बात दुरुस्त नहीं होगी। लेकिन बात यह है कि हमने देखना ये है कि क्या हम इसमें कोई तब्दीली ला सकते हैं या हम अपने आप को कैसे एडजस्ट कर सकते हैं। तो हमने तो ये देखना है कि एक फेट अकम्पली आपके सामने आ गई, अभी आपने कैसे रिस्पॉन्ड करना है और आपको क्या करना चाहिए, ये मेरे ख्याल अब ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। सिर्फ एक चीज मेरा ख्याल है हमारे साहब ज़रा फॉरेन पॉलिसी वाले देख रहे होंगे, फॉरेन ऑफिस देख रहा होगा कि देखिए मुल्कों में एक दूसरे का लिहाज होता है किसी हद तक। आ, हम ईरान के करीब इसलिए नहीं जाते थे ज्यादा कि सऊदी अरब को बुरा ना लगे, तो अब मेरा ख्याल है जब वो जिसके पास मर्जी जाए तो हम भी जहां मर्जी जाएं।
ये बात आपने बड़ी इंपॉर्टेंट की है, क्योंकि आपने शुरू में भी जिक्र किया कि जो दो मुल्क होते हैं उनका ज़ाहिर है कि आज़ाद मुल्क हैं, वो अपने ताल्लुकात किसी से भी कायम रखना चाहें कर सकते हैं। तो यही मेरा सवाल है कि जब।
आपने वीडियो देखा, मुझे पता है ये वीडियो ऑडियो फॉर्म में था, कुछ यूट्यूब की जो पॉलिसी होती है उसके कारण ये वीडियो ऑडियो फॉर्म में था, तो उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा। अगर मैं ये फुल वीडियो फॉर्म में अपलोड करता तो शायद आप ये वीडियो ना देख पाते। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपने देखा कि पाकिस्तानी मीडिया किस तरीके से अपनी फॉरेन पॉलिसी को कोस रहा है और भारत की फॉरेन पॉलिसी की बहुत सराहना कर रहा है। पाकिस्तान को अंदाज़ा हो चुका है कि भारत ने मुस्लिम देशों के साथ इतने अच्छे संपर्क बना लिए हैं, जैसे कि सऊदी अरब, UAE, अरब कंट्री, इनके भारत में बहुत बड़े-बड़े इन्वेस्टमेंट हैं और Pakistan as a Muslim country भी इनसे कोई फ़ायदा नहीं उठा पा रहा है। तो इस तरीके की बातें पाकिस्तानी मीडिया कर रहा है। और आपको पता होगा पाकिस्तान के ex army chief general Raheel Sharif अभी भी सऊदी अरेबिया की आर्मी से जुड़े हुए हैं, मतलब एज अ कंसल्टेंट या जो भी है, अब मुझे इसके बारे में ज़्यादा अंदाज़ा नहीं है। मुझे ये पता है कि वो अभी भी सऊदी अरेबिया में एज अ मतलब कंसल्टेंट शायद जुड़े हुए हैं। उसके बावजूद भी सऊदी अरेबिया ने Indian army chief Manoj Naravane को बुलाया है, तो डेफिनेटली ये बहुत बड़ी बात है, ऐसा पाकिस्तानी मीडिया दावा कर रहा है। दोस्तों, आपको पता होगा सऊदी अरेबिया और यूएई ने पाकिस्तान पर वीज़ा में कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाए थे, वीज़ा बैन किए थे, जो अभी अभी आपको पता होगा। और जो लोकल पाकिस्तानी हैं जो काम कर रहे हैं, मतलब सऊदी अरेबिया और यूएई में, उन्हें वापस भी भेजा गया था, जो डॉक्टर्स थे उन्हें बैन किया गया था। इस तरीके के कुछ एक्शन लिए जा रहे हैं। हालांकि इसके पीछे की वजह भारत नहीं है, इसके पीछे की वजह एक्चुअली में खुद पाकिस्तान है। आपको पता होगा पाकिस्तान को मुस्लिम उम्मा और ये सब लीडर बनने का काफ़ी शौक़ है। इन्होंने कुछ दिन पहले मलेशिया, टर्की और ख़ुद पाकिस्तान मिलकर एक अपना खुद का मुस्लिम ब्लॉक बनाना चाह रहे थे जो ओआईसी से हटकर होता। ओआईसी के फाउंडिंग मेंबर सऊदी अरब हैं, तो उनको ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। उसके बाद पाकिस्तान के बुरे दिन शुरू। और ये।